हेलो फ्रेंड्स, angle रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ममरा के लड्डू और इसको किस तरह से बनाना है हम जल्दी से 2 मिनट में इसको बना के रेडी करेंगे। मकर संक्रांति के त्यौहार पे ये बच्चों को बहुत ही पसंद होते हैं और ये बहुत ही स्वाद से बच्चे इसको खाते भी हैं। तो चलिए हम बनाते हैं। मैंने कढ़ाई को गर्म किया है, अब इसमें ममरा ऐड करेंगे। ममरा को अच्छी तरह से हमें पकाना है, इसमें जो नमी है वो निकल जाए और इसको थोड़ा सा क्रंची करना है। और हम इसको हाथ से दबा के प्रेस करके देखेंगे, इस तरह से टूटने लग जाए तो समझ लेना हमारा ये ममरा बहुत ही क्रंची हो गया। हम इसको नीचे उतार देंगे और हम इसमें अभी गुड़ डालेंगे। गुड़ को हमें अच्छी तरह से गर्म करके मेल्ट करना है, इसमें गुड़ की डली नहीं रहनी चाहिए। इस तरह से हम इसको पिघालेंगे और एक पानी में हम टेस्ट करेंगे कि ये गुड़ हमारा रेडी है कि नहीं है लड्डू बनाने के लिए। तो इसमें 2 बूंद डालेंगे। देखिए इस तरह से मैंने 2 बूंद डाली है और अब इसको देखेंगे कि हमारा गुड़ रेडी हुआ कि नहीं हुआ है। देखिए इस तरह से धागे निकलने लग गए हमारे गुड़ में और कड़क भी होने लग गया है। तो हम इसके अंदर जो हमारा ममरा रेडी किया था वो इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए हमारा ममरा मिक्स हो गया है, हम इसको नीचे उतार देंगे। और एक कटोरी में पानी लेना है और हमारे दोनों हथेलियों पे इसको लगाना है और हमें इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा जिस साइज़ में लड्डू बनाने हैं उस साइज़ में हम इस लड्डू और ये गुड़ का पेस्ट लेंगे हाथ में और इस तरह से दबा के इस साइज़ में बनाएंगे। देखिए हमारे सारे लड्डू इस तरह से बन के रेडी हो गए हैं। ये बहुत ही क्रंची और टेस्टी बने हैं। इस तरह से आप ममरा को सेक के लड्डू बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट्स करना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.